सो हेलो बच्चों, आज हमारा है चैप्टर फर्स्ट ट्वेल्थ क्लास का पॉलिटिकल का। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट टॉपिक है बर्लिन की दीवार। बर्लिन की दीवार सन 1961 में बनाई गई थी। ये दीवार पश्चिम बर्लिन को पूर्वी बर्लिन से अलग करती थी। ये दीवार पूंजीवादी विश्व और साम्यवादी विश्व के विभाजन का प्रतीक थी उस समय पर। इस दीवार की लंबाई लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर थी। ये दीवार 28 वर्षों तक खड़ी रही थी और 9 नवंबर 1989 को तोड़ दी गई थी आम जनता द्वारा। ये डेट याद रखना इम्पोर्टेंट है। ये जर्मनी की बात है, बर्लिन जर्मनी की कैपिटल है। नेक्स्ट टॉपिक सोवियत प्रणाली क्या। सोवियत प्रणाली से अभिप्राय समाजवाद और समतामूलक समाज के आदर्शों पर आधारित समाजवादी शासन से है। इसे सिंपल तरीके में ऐसे समझो, सोवियत प्रणाली मतलब हर चीज़ सरकार के अंडर होगा, सोवियत प्रणाली, बस सिंपल। नेक्स्ट टॉपिक सोवियत संघ का जन्म व्यवस्था प्रणाली। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखना। 1970 में रूस में समाजवादी क्रांति, बोल्शेविक क्रांति हुई थी। ये क्रांति पूंजीवादी व्यवस्था के विरुद्ध में हुई। ये क्रांति समाजवाद एक समतामूलक समाज के आदर्शों पर आधारित थी, जिसके नायक व्लादिमीर लेनिन थे। ये व्लादिमीर पुतिन के रिश्तेदार नहीं है। व्लादिमीर लेनिन कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। इस क्रांति के परिणाम स्वरूप समाजवादी सोवियत गणराज्य Union of Soviet Socialist Republic USSR की स्थापना हुई। ये डेट याद रखना और फुल फॉर्म भी एमसीक्यूज में आ सकते हैं। दूसरी दुनिया के देश, सो जो यूरोपियन, वेस्ट यूरोपियन एंड जो अमेरिकन कंट्री है वो पहली दुनिया है, और जो रशियन कंट्री है यूएसएसआर की वो दूसरी दुनिया मानी जाती है, और तीसरी दुनिया के देश में आप कहते ही हो। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पूर्वी यूरोप के देशों की राजनीति और सामाजिक व्यवस्था को सोवियत संघ की समाजवादी तर्ज पर ढाला गया। देशों के इस समूह को दूसरी दुनिया के देश अथवा समाजवादी गुट खेमे सोशल बायो बायोकिक के देश कहा जाता है। सोशलिस्ट बायो। इस खेमे का नेता समाजवादी सोवियत गणराज्य था, मतलब यूएसएसआर।
सोवियत प्रणाली की विशेषता, भाई यूएसएसआर की विशेषता क्या थी, क्यों इतना पॉपुलर था? सोवियत प्रणाली पूंजीवादी व्यवस्था का विरोध तथा समाजवाद के आदर्शों से प्रेरित थी। सोवियत प्रणाली में नियोजित अर्थव्यवस्था थी, fixed economy plan, communist party का दबदबा था, जो कि भाई इंडिया में भी बीजेपी का है। विकसित अर्थव्यवस्था बताओ उस समय डेवलप्ड थी, बहुत बड़ी बात है। उन्नत संचार प्रणाली, मतलब आने जाने की सुविधा और कम्युनिकेशन की सुविधा बहुत अच्छी थी उस समय पे भी। विशाल ऊर्जा संसाधन, हम भाई संसाधन की बात करें तो अगले रशिया अभी बहुत सारे संसाधन होल्ड करता है, तो सो, सो उस यूएसएसआर के अंदर दो और चौदह देश आते हैं, जिसमें खनिज तेल, लोहा, इस्पात आदि कितना बढ़ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक, दूर दराज के इलाके आवागमन गमन गमन की बेहतर व्यवस्था से जुड़े हुए थे। बताओ पंद्रह के पंद्रह देश, अभी तो उनकी कंडीशन बहुत बेकार हो चुकी है। उन्नत उपभोग उद्योग, पेन से लेकर कार तक का निर्माण, बताओ उस समय पे उनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी थी कि हर एक चीज़ खुद ही अपनी कंट्री में डेवलप करते थे। न्यूनतम जीवन स्तर की सुविधा, सो जिसकी वजह से वहाँ के लोग अच्छे खासे लाइफ जी पाते थे compare with any country on this time. बेरोजगारी ना होना, अब भाई सरकार सब कुछ होल्ड करेगी तो ऑब्वियसली सरकार अपने हिसाब से नौकरी निकालेगी और अपने हिसाब से काम करवाएगी और अपने हिसाब से मनी देगी। स्वस्थ सुविधा, अब भाई जब जनता ही सब कुछ है, जनता से ही काम करवाना है, सारा पैसा सरकार के पास जा रहा है, तो कुछ पैसा स्वास्थ्य में लगाने में क्या दिक्कत है। शिक्षा, हाँ शिक्षा देने से भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सब सरकार के हाथ में ही होगा, कोई अपना कुछ कर नहीं सकता। मिलकियत का प्रमुख रूप राज्य का स्वामी उत्पादन के साधनों पर राज्य का नियंत्रण था, मतलब कुछ भी कहीं से भी प्रोड्यूस होगा सारा सरकार के अंदर। सोवियत संघ के विघटन के कारण अब बताओ भाई इतनी ज़्यादा डेवलप इकोनॉमी थी, इतना सब कुछ सही चल रहा था, फिर आखिर लुट कैसे गए। नागरिकों की राजनीतिक और आर्थिक आकांक्षाओं को पूरा ना कर पाना, मतलब भाई वहाँ के जो भी लोग थे उनको भी पॉलिटिकल राइट्स चाहिए थे और इकोनॉमिकल राइट्स चाहिए थे, मतलब कुछ बिजनेस करना करना था, बट वहाँ का ऐसा रूल ही नहीं था जिनकी वजह से वहाँ की जनता संतुष्ट नहीं थी। सोवियत प्रणाली पर नौकरशाही का शिकंजा, मतलब यूएसएसआर के अंदर जिसकी गवर्नमेंट नौकरी लग गई उसके तो मज़े ही मज़े। कम्युनिस्ट पार्टी का अंकुश, बस कम्युनिस्ट पार्टी थी जैसा भी बीजेपी पार्टी है। संसाधनों का अधिकतम उपयोग परमाणु हथियार पर, भाई अब उनके पास इतने सारे रिसोर्सेज थे पर उन्होंने मेनली फोकस किया न्यूक्लियर वेपन बनाने में।
प्रौद्योगिकी और बुनियादी ढांचे में पश्चिमी के मुकाबले पीछे रह गए। अब भाई उन्होंने सारा पैसा तो परमाणु हथियार बनाने में लगा दिया, तो टेक्नोलॉजी और स्ट्रक्चर में तो पीछे ही रह गए। बस रसिया कुछ कर पाया। और ये रूस की प्रमुखता, क्योंकि भाई क्रांति हुई थी रूस में, नेता थे रूस से, तो मेन बन गया रूस। और वैसे भी उसका उत्तराधिकारी रूस को ही बनाया गया नाइनटीन नाइन्टी टू के बाद, जो कि आप अभी पढ़ने वाले हो। और भी कुछ कारण और भी है कि गोर्बाचेव द्वारा किए गए सुधारों का विरोध होने लगा। भाई गोर्बाचेव जो आए थे वो देश की भलाई करने आए थे, बट जनता को वो पसंद नहीं आया। अर्थव्यवस्था गतिरोध व उपभोग वस्तु की कमी, मतलब भाई अर्थव्यवस्था एकदम रुक गई थी और कोई खरीदने वाला था ही नहीं। राष्ट्रवादी भावना और संप्रभुत्व की इच्छा उभर। राष्ट्रवादी मतलब अपना देश, अपना हक, सब मतलब एक साथ मिलने का। सोवियत प्रणाली का सत्तावादी होना, भाई जो भी पार्टी थी देश में वो ऑब्वियसली अपना राज चलाएगी, लाइक बीजेपी। पार्टी का जनता के प्रति जवाब देना होना, मतलब भाई सरकार कुछ भी करे बस उसको एक्सप्लेन ना करे, ना मीडिया को ना जनता को, मोदी की तरह मन की बात कहिए। सोवियत संघ के विघटन के परिणाम। अब भाई जब वो डिस्ट्रॉय हो गया, उसके पास कुछ बचा नहीं, तो उसके बाद भी कुछ हुआ उसके साथ, कहानी अभी अच्छी है। शीत युद्ध की समाप्ति। अब भाई 1945 से 1992 तक अमेरिका और यूएसएसआर के बीच एक युद्ध चला जिसे कोल्ड वॉर कहते हैं। हथियारों की होड़ की समाप्ति। अब भाई दोनों कंट्रीज वेपन्स बना रही थी और बना बना के कह रही थी कि मेरा वेपन बढ़िया, मेरा बढ़िया। लेकिन जब एक, जब दो के बीच में कंपटीशन हो रहा है और एक हार गया, तो जो बचा हुआ कंपटीशन जीता। विचारधाराओं की लड़ाई का अंत। दोनों में अलग अलग विचारधारा थी, आपको पता है, पूंजीवादी, साम्यवादी। एक ध्रुवीय विश्व, अमेरिका वर्चस्व। अब भाई ऑब्वियस सी बात है, कंपटीशन दो ही बंदों में था, एक तबाह हो गया तो बचा हुआ ही जीतेगा अमेरिका। वैसे रसिया यूएसएसआर भी कम नहीं था उस समय, बस उस टेक्नोलॉजी पे फोकस करता। सोवियत संघ का टूटना, भाई जितने भी देश थे सब टूट गए, नए देशों का उदय, नए चौदह देश बने, रसिया को छोड़ के रूस सोवियत संघ का उत्तराधिकारी बन गया, सक्सेसर। विश्व राजनीति में शक्ति संबंध परिवर्तित हो गए, समाजवादी विचारधारा पर प्रश्न लगाया गया। मतलब भाई अब वर्ल्ड के सामने ये साफ साफ आ चुका था कि यूएसएसआर की विचारधारा बेकार है, अमेरिका की विचारधारा अपनाओ अपने देश में।
सब कुछ बिजनेसमैन के हाथों में दे दो। ओहो ओहो, थोड़ा पीछे रह गए। सो शॉक थेरेपी, शॉक थेरेपी का सात सात्विक अर्थ है आघात पहुंचाकर उपचार करना, मतलब चोट मार के चोट सही करना। साम्यवाद के पतन के बाद सोवियत संघ के गणराज्यों को विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित मॉडल अपनाना पड़ा। इस मॉडल के तहत साम्यवाद को छोड़कर पूंजीवाद अपनाना था। इससे ही शॉक थेरेपी कहते हैं। मतलब भाई अब जो चौदह देश बर्बाद हो गए रूस के साथ, वो गए वर्ल्ड बैंक के पास और कहा कि सर हमें चाहिए कुछ पैसा, आप जो बोलेंगे हम वो ऐसा करेंगे। तो भाई ये सब तो अमेरिका ने बनाया, वर्ल्ड बैंक, यूएनओ, इससे सबसे ज़्यादा फंड अमेरिका ही करता है। तो भाई ये मान लो कि अमेरिका के पास ही गए अभी भी। सो भाई उसने साफ साफ कह दिया अगर तुम्हें लोन चाहिए तो तुम्हें हमारी विचारधारा अपनानी पड़ेगी, जो कि थी कैपिटलिस्ट पूंजीवादी सिस्टम। तो भाई सारे देश मान गए रसिया को छोड़कर। शॉक थेरेपी की विशेषता, भाई इसके कुछ फ़ायदे भी थे। मिल्कियत का प्रमुख रूप निजी स्वामित्व। अब भाई जो भी प्रोडक्शन होगा उस पर सिर्फ सरकार का हक नहीं होगा, बल्कि कुछ निजी स्वामित्व भी होंगे। राज्य की संपदा का निजीकरण, जो भी स्टेट गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है वो अब पीपल में डिस्ट्रीब्यूट हो के पर्सनलाइज हो गई। सामूहिक फार्म की जगह निजी फार्म, वही सरकार के फार्म हटे निजी फार्म आ गए। मुक्त व्यापार व्यवस्था को अपनाया गया, अब फ्री ट्रेड पॉलिसी को भी अपनाया गया रसिया में। मुद्राओं की आपसी परिवर्तनता, मतलब अब भाई इंटरनेशनल करेंसी में भी ट्रेड होने लगा, एक देश एक दूसरे की करेंसी से भी ट्रेड करने लगे। पश्चिमी देश की आर्थिक व्यवस्था से जुड़ा, अब भाई ये पूरा मॉडल तो पश्चिमी देश से, वेस्ट यूरोप और अमेरिका का, तो उसके जैसा ही फील करेंगे। पूंजीवाद के अतिरिक्त किसी भी वैकल्पिक व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया गया। अब भाई इसमें एक शर्त और भी थी मेन कि आपको इसके अलावा कोई और विचारधारा भी नहीं अपनानी, तभी पैसा मिलेगा। शॉक थेरेपी के परिणाम, अब भाई सब पैसे के चक्कर में ज़्यादा नुकसान हो गया। चलिए देखते हैं, पूरे क्षेत्र की अर्थव्यवस्था तहस नहस हो गई।
भाई लोन लेने लोन लेने गए थे देश को उभारने के लिए, बट व्यवस्था अपनाने के बाद तुरंत ही बर्बाद हो गए। तो लोन का कुछ फ़ायदा हुआ? कमेंट करके ज़रूर बताना। रूस का औद्योगिक ढांचा चरमरा उठा, मतलब जो भी इंडस्ट्रियल स्ट्रक्चर था उसके होने का कुछ फ़ायदा नहीं था। नाइन्टी प्रतिशत उद्योगों का निजी कंपनियों को बेचा गया। भाई जो भी नाइन्टी परसेंट कंपनी थी वो सब बेच दी गई। महत्वपूर्ण उद्योग को काफ़ी कम कीमत औने पौने दाम पर बेचा गया। अब जो भी इम्पोर्टेंट इंडस्ट्री थी उसको भी ठस्से में ऐसे बेच दिया। गरीबी, इससे इतिहास की सबसे बड़ी गरीब शहर कहा जाता है। ये भाई एमसीक्यू में आ सकता है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी गराज सील किसे कहा जाता है, तो याद रखना। रूसी मुद्रा रूबल में गिरावट। अब भाई ऑब्वियस सी बात है, यूएसएसआर रूबल पे ही चल रहा था और अभी भी रूबल पे ही चल रहा है रूस। महंगाई बढ़ी, अब भाई देश की करेंसी की वैल्यू बढ़ेगी तो ऑब्वियसली महंगाई बढ़ेगी। खाद्यान्न का आयात करना पड़ा, मतलब जो खाना था वो खरीदना पड़ा दूसरे देशों से। सरकारी रियायतें समाप्त कर दी गई, मतलब सरकार की तरफ से जो छूट मिलती थी वो सब हट गए। अमीर और गरीब लोगों में तीखा विभाजन, मतलब भाई साहब जो अमीर और गरीब थे उनके बीच में फासला बहुत ज़्यादा बढ़ गया, मतलब अमीर और ज़्यादा अमीर और गरीब और ज़्यादा गरीब। हम भाई चलो बात करते हैं रूस की। जैसा कि देख सकते हो रूस काफ़ी बड़ा दिखाया गया है, वैसे इतना बड़ा है नहीं कंपेयर विद अफ्रीका, बट ये गोरे लोगों का डोमिनेंस दिखाने के लिए असली में तो मैप कुछ और ही है। इंडिया बहुत बड़ा ग्रीनलैंड के कंपेयर में। चलो रशिया के बारे में बात करते हैं। रशिया क्षेत्रफल में एक विशाल क्षेत्र है, विशाल नहीं दुनिया का एक ही विशाल क्षेत्र है। इसे एक बड़ा भाग एशिया में स्थित है और कुछ हिस्सा यूरोप में। बताओ इतना बड़ा है कि कुछ भाग यूरोप तक है। रूस सोवियत संघ का उत्तराधिकारी है। इसे सोवियत संघ के विघटन के बाद सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य मिली। अब बताया था यूएसएसआर के बाद जो जो भी उसकी विरासत थी वो रूस को मिल गई, सक्सेसर बन गई। और भाई कमाल की बात यह है कि रूस में सारे स्लेव लोग रहते हैं, मतलब जो भी गुलाम बनाए गए थे दूसरे देशों से। भाई साहब वहाँ का एक राजा था, उसका नाम याद नहीं आ रहा, उसने सब कॉन्कर किया था। अगर इस वीडियो में एक के लाइक हो गए तो मैं उसका नाम बताऊँगा कमेंट में इसी वीडियो की।
भारत में हमेशा से सोवियत संघ रूस के साथ अच्छे संबंध रहे। अब भाई कंपेयर विद अमेरिका, भारत के साथ रसिया हमेशा अच्छे से रहा है। मैं कहूँ सबसे बढ़िया दोस्त है। सोवियत संघ ने कश्मीर मामले में यूएनओ में भारत का समर्थन किया, मतलब कश्मीर का जो मामला था यूएनओ में, उसमें अगर कोई भी एक नेगेटिव वोट देगा तो फैसला उसी समय रद्द हो जाएगा। चलो एक सपोर्टर तो है हमारा जिससे कश्मीर बचा हुआ है। रूस अपने विघटन से पहले सोवियत संघ का सबसे बृहत भाग था, मतलब महत्वपूर्ण भाग था। 1980 के दशक के अंत तथा 1990 के प्रारंभ में सोवियत संघ के विघटन के पश्चात रूस सोवियत समाजवादी संघ का राज्य यूएसएसआर के सबसे सशक्त उत्तराधिकारी के रूप में उदित हुआ। भाई 1980 से 1990 के बीच रूस ही ऐसा देश था जैसे यूएसएसआर सब कुछ दे सकता था, और देश मेरे ख्याल से नहीं थे। रूस के पास खनिजों, प्राकृतिक संसाधनों तथा गैस का अपार भंडार है जो इसे वैश्विक पटल का एक शक्तिशाली राज्य बनाता है, जो कि अभी भी है। रूस एक परमाणु शक्ति संपन्न राज्य है। रूस संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, जिसे पी फाइव भी कहा जाता है, का एक स्थायी सदस्य है। पी फाइव में कितने मेंबर हैं? Russia, America, France, China and last Britain means England. ये पांच सदस्य हैं जो कि स्थायी सदस्य हैं, और के हर सदस्य दस और सदस्य होते हैं अस्थायी, जो हर दो साल में चेंज होते हैं, मतलब हर दो साल में दस बंदे चेंज होंगे। भारत इस साल रहा था, चेंज हो चुका है। चलिए आगे देखते हैं। और ये वर्ल्ड वॉर सेकंड होने के बाद हुआ था। चलिए अब ये बुक्स का थोड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, भारत और रूस के संबंध। सो मेरे ख्याल से ये आपके चैप्टर से रिलेट कर दिया गया है, सो ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं पलाकेन क्षेत्र की। ये कंट्री है, आपको दिखाता हूँ कितनी छोटी कंट्री है, इसमें तो दिख भी नहीं चाहिए। तो ये मैप समझ में आ रहा है, रसिया कहाँ है और ये कहाँ है,
ये फिर ठीक है मोबाइल नहीं लेकिन।
चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। ये आपके चैप्टर में नया ऐड हुआ है जो कि इम्पोर्टेंट है।
सबसे गहन संघर्ष बल्किन क्षेत्र के गणराज्यों युगोस्लोवाकिया में हुआ। सन 1991 के बाद युगोस्ला युगोस्लोवाकिया की कई प्रांतों में टूट गया और इससे शामिल बोस्निया, हर्जेगोविना, स्लोवेनिया तथा क्रोएशिया ने अपने को स्वतंत्र घोषित कर दिया, खुद से इंडिपेंडेंस ले ली। ये भारत भी कर देता। ये नाटो को हस्तक्षेप करना पड़ा भाई। नाटो तुम्हें पता ही है क्या है, अमेरिका और यूरोप का एक संगठन है। और जब भाई ये मिडल एशिया है तो मिडल एशिया कहेंगे, इसमें जब हुआ तो भाई इसको बीच में पड़ना पड़ा, क्योंकि इसमें इसका भी फ़ायदा है, बिना फ़ायदे के नहीं घुसेगा। युगोस्लावाकिया पर बमबारी हुई और जातीय संघर्ष ने गृह युद्ध का रूप ले लिया। कितनी बुरी बात है, गृह युद्ध तक हुआ। अब मध्य एशिया राज्य की बात करते हैं कुछ। मध्य एशिया में ताजिकिस्तान 10 वर्ष यानी 2001 तक गृह युद्ध की चपेट में रहा। बताओ 1992 से 2001 तक गृह युद्ध, सिविल वॉर, कितना नुकसान हुआ होगा उसके देश का। इसे पूरे क्षेत्र में कई सांप्रदायिक संघर्ष चल रहे थे। अजरबैजान का एक प्रांत नागोर्नो काराबाख है। ये यहाँ के कुछ स्थानीय अर्मेनियों अलग होकर आर्मेनिया से मिल जाते हैं। अलग ही जॉर्जिया में दो प्रांत स्वतंत्रता चाहते हैं और गृह युद्ध लड़ रहे हैं। यूक्रेन, किर्गिस्तान, भाई नाम कैसे कैसे मैं तो बोल भी नहीं पा रहा, तथा जॉर्जिया। अब भाई देखो तुम्हें उनके नाम याद करने पड़ेंगे क्योंकि ये एमसीक्यू में तुम्हें फंसाएंगे। और अभी याद करते, अभी याद करने की कोशिश करोगे तो शायद एग्जाम तक याद हो भी जाए शायद। मध्य एशिया गणराज्यों में हाइड्रोक्लोरिक पेट्रोलियम संसाधनों का विशाल भंडार है। इससे इन गणराज्यों का आर्थिक लाभ हुआ, लेकिन इस कारण से यह क्षेत्र बाहरी ताकतों और तेल कंपनियों की आपसी प्रतिस्पर्धा का अखाड़ा भी बन चला है। मतलब भाई जो मिडिल ईस्ट की कंट्री है वहाँ पर तेल बहुत है और जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं वो तेल के लिए लड़ाई कर रही है। बस यही हुआ पड़ा के तुम्हें बताया गया है, समझ में आया। यह क्षेत्र रूस, चीन और अफगानिस्तान से सटा है तथा पश्चिम एशिया के नज़दीक है। पश्चिम एशिया और रूस चीन से भी सटा है।
अफ़गानिस्तान से भी सटा है। सो याद रखना ऐसी कंट्री को। रूस इन राज्यों को अपना निकटवर्ती विदेश मान, मानता है और उसका मानना है कि इन राज्यों को रूस के प्रभाव में रहना चाहिए। खनिज तेल जैसे संसाधन की मौजूदगी के कारण चीन के हित भी इस क्षेत्र से जुड़े हैं और चीनियों ने सीमावर्ती क्षेत्र में आकर व्यापार करना शुरू कर दिया। मतलब भाई अब तेल के कारण जो चीनी लोग थे जो ट्रेड नहीं करते थे उन्होंने भी ट्रेड करना शुरू कर दिया। कमाल की बात है, ये फोर्स किया गया उन्हें। भारत और पूर्वी साम्यवादी देश, इनके संबंध काफ़ी अच्छे थे और फिर भी समझ लो स्टोरी की तरह। भारत ने साम्यवादी रह कर चुके सभी देशों के साथ अच्छे संबंध कायम किए। मतलब जिन जिन देशों ने साम्यवाद अपनाया था सबके साथ अच्छा संबंध बनाया, लेकिन भारत के संबंध रूस के साथ सबसे ज़्यादा गहरे हैं। भारत की विदेश नीति का एक महत्वपूर्ण पहलू है भारत के रूस के साथ संबंध है, महत्वपूर्ण पहलू है। भारत रूस संबंध का इतिहास आपसी विश्वास और साझा हितों का इतिहास है। भारत रूस के आपसी संबंध इन देशों की जनता की अपेक्षाओं से मेल खाते हैं। मतलब इनका जो ट्रेडिशन है एक दूसरे से मैच करता है। भारतीय हिंदू फ़िल्म के नायकों में राज कपूर से लेकर अमिताभ बच्चन तक रूस और पूर्व रूस और पूर्व सोवियत संघ के बाकी गणराज्यों में घर घर जाने जाते हैं। आप इस क्षेत्र में हिंदी फ़िल्म गीत बजाते सुन सकते हैं और भारत यहाँ के जनमानस का एक अंश है, मतलब मनोरंजन का एक अंश है। और जो भाई इंडियन एक्टर है वो रशिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। जो जिमी जिमी गाना है विद चक्रवर्ती का, वो बजा दो रशिया में, वहाँ के लोग नाचने लग जाते हैं। मजाक नहीं कर रहा, सही में। चलिए देखते हैं अब क्या बचा है। मेरे ख्याल से अब कुछ नहीं बचा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. अगर आपको वीडियो में कुछ भी समझ नहीं आया होगा तो इस वीडियो को दोबारा देखिएगा और आराम से समझिएगा। वीडियो को, चीज़ों को रट्टा मत मारिए, समझने की कोशिश करिए जिससे आपको ज़िंदगी भर याद रहे। सो बाय एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।